PhonePe, Google Pay या paytm हो, transaction failed हो जाए लेकिन आपके bank अकाउंट से अगर पैसा कट जाए तो ऐसे में refund आप कैसे ले सकते हैं? ये प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों के साथ हो रहा है। एक्चुअली अगर डेटा का देखा जाए जो एनपीसीआई ने अप्रैल 2022 का निकाला, जिसमें पूरे UPI में साढ़े पाँच बिलियन मतलब 5.58 बिलियन transaction हुआ है। अब सोच सकते हैं इतना ज्यादा transaction हो रहा है और ये एक रिकॉर्ड हाई है जब से UPI लॉन्च किया गया तब से। अब इतने ज्यादा transaction हो रहे हैं तो इसमें बहुत सारे transaction फेल भी हो रहे होंगे। अब ऐसे कंडीशन में कस्टमर परेशान हो जाते हैं, कस्टमर मतलब यूजर परेशान हो जाते हैं। सोचिए जरा कि आप ही अपने bank अकाउंट से किसी को पैसा भेज रहे हैं और जब पैसा transaction फेल हो जाता है तो एक मन में डर बना रहता है कि पैसा तो यहाँ कट गया और transaction हो गया है फेल, अब रिटर्न कब आएगा? तो लोग इंतजार करते हैं, लेकिन इंतजार आपको करने की जरूरत नहीं है। जनरल केस में अगर transaction फेल होता है तो तुरंत में रिटर्न आ जाता है, लेकिन अगर रिटर्न नहीं आता है तो इंतजार आपको नहीं करना है। सबसे पहली बात, आपको एक बात देखना है कि आप किस UPI का इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आप UPI का मार्केट शेयर देखेंगे तो सबसे ज्यादा PhonePe का मार्केट शेयर है, इसके बाद Google Pay और इसके बाद paytm, इसके बाद ही बाकी सब आ रहा है। तो हो सकता है आप इसी तीन में से कोई इस्तेमाल कर रहे होंगे। तो क्या करें, अगर आपका transaction फेल हो गया है और पैसा डिडक्ट हो गया है तो जिस समय जो transaction फेल हुआ है उसके नीचे ही कांटेक्ट करने का ऑप्शन होता है एप्लीकेशन के अंदर ही। चाहे आप PhonePe इस्तेमाल कर रहे हो, Google Pay इस्तेमाल कर रहे हो, paytm इस्तेमाल कर रहे हो, वहां पे कंप्लेन रेज कर सकते हैं या कांटेक्ट कर सकते हैं कस्टमर सपोर्ट से। पहला तो वहां पे करें, दूसरा काम आपको करना है और तीसरा मैं आपको बताऊंगा, लेकिन आपको सबसे लास्ट में ये भी जानना है कि क्या नहीं करना है, अदरवाइज पैसा तो कटा ही कटा, आपके साथ फ्रॉड भी हो सकता है। तो पहला तो आपको कांटेक्ट कर लेना है आपको एप्लीकेशन विद इन एप्लीकेशन। दूसरा काम करना है कि जिस बैंक से आप अपना UPI लिंक किए हैं, सपोज that कि आप PhonePe इस्तेमाल कर रहे हैं, एक एग्जांपल लेते हैं, और बैंक आपका एसबीआई है, तो आप एसबीआई के पोर्टल पे जाके कंप्लेन जरूर दर्ज कर दें। अगर आप एचडीएफसी यूज कर रहे हैं तो एचडीएफसी के पोर्टल पे जाकर के कंप्लेन दर्ज कर सकते हैं कि मैं अपना UPI इस्तेमाल कर रहा था और ऐसे ऐसे transaction फेल हुआ है। अगर बैंक के साइड से कुछ हुआ होगा तो आपको बैंक वहां पर रिजॉल्व कर देगा, अगर UPI के साइड से कुछ हुआ होगा तो UPI में आपने कंप्लेन तो दर्ज कर ही दिया है। और तीसरा काम जो करना है आपको तुरंत, अगर मान लीजिए कि कॉन्टैक्ट सपोर्ट चाहिए तुरंत में, तो Twitter बहुत ही फास्टली वर्क कर रहा है आजकल। क्या करना है कि Twitter पे जाकर के, आपके पास Twitter अकाउंट तो होगा ही, वैसे मेरा भी है, अगर आपको लगे तो बाद में Twitter अकाउंट फॉलो कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा। तो आप Twitter पे जाइए, Twitter पे जाकर के एट द रेट टैग किसको करना है, कस्टमर सपोर्ट को। किसके कस्टमर सपोर्ट को? आप जिस कंपनी का UPI इस्तेमाल कर रहे हैं, PhonePe, Google Pay, Paytm, सबका वेरीफाइड अकाउंट Twitter पे होगा। जो ब्लू टिक नहीं रहेगा उसको आप कभी टैग नहीं करिएगा, क्योंकि यहीं से फ्रॉड होना शुरू हो जाता है। होता यह है कि ये फ्रॉड वाले लोग जो है नजर गड़ाए बैठे रहते हैं कि किसी को कोई प्रॉब्लम आया कि वो किसी तरह से चाहते हैं कांटेक्ट करें, और बाकी जो अकाउंट में पैसा रखा हुआ है प्रॉब्लम सॉल्व के नाम पे जो पैसा है बचा हुआ वो भी गायब करने के फिराक में रहते हैं। तो जब आप किसी को टैग करेंगे, किसी का मतलब है कि PhonePe, Paytm, Google Pay के सपोर्ट टीम को, और उसी को टैग करिएगा जिसका ब्लू टिक होगा, तो ऑटोमेटिकली उधर से जो है उसका रिप्लाई, ट्वीट का रिप्लाई देंगे, और साथ में वो कहेंगे पब्लिकली मेंशन नहीं करने के लिए सारा इन्फॉर्मेशन आपको डायरेक्ट डीएम करना होगा। डीएम का मतलब हो गया डायरेक्ट मैसेज आपको करना है, और डायरेक्ट मैसेज जब उसको करेंगे तब मैसेज में जाकर के आपको transaction नंबर देना है या स्क्रीनशॉट देना है, तो आपका पैसा जल्दी refund होने का चांस बनता है। अब करना क्या नहीं है वो भी जान लीजिए। फ्रॉड करने वाले लोग बहुत ज्यादा इंटरनेट पर बैठे हुए हैं और आपका प्रॉब्लम आया नहीं कि सॉल्यूशन के नाम पे फ्रॉड करने लगते हैं। क्या क्या किस तरह से फ्रॉड हो रहा है वो भी समझ लीजिए। अगर transaction फेल होता है, ध्यान दीजिएगा, transaction फेल होता है, पैसा डिडक्ट होता है, तो कोई भी आम इंसान परेशान हो जाता है। वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इंटरनेट पे ढूंढना शुरू करता है। जब इंटरनेट पे ढूंढना शुरू करता है तो उसको बहुत सारे ऐसे फॉर्म मिलता है जहां पे कस्टमर केयर के नाम पे एक मोबाइल नंबर डाला हुआ रहता है। वो मोबाइल नंबर कस्टमर केयर का नहीं रहता है बल्कि फ्रॉड का रहता है। वो बहुत सारे आर्टिकल भी पब्लिश किए रहते हैं और उसके साथ साथ वो अपना मोबाइल नंबर रखे रहते हैं कि अगर आपको तुरंत refund चाहिए तो इस नंबर पे कॉल करें। ये गलती आपको कभी नहीं करना है। आप ज़्यादा से ज़्यादा जो तरीका है वो तरीका को देखिए, अगर स्टेप लगता है, जेन्युइन लगता है तो आप फॉलो करिए। लेकिन कोई कहे कि ये लिंक देता हूँ, इस लिंक पे जा कर के अगर आप क्लिक करेंगे तो आपका पैसा refund आ जाएगा, तो इस ट्रैप में नहीं फंसना है। अगर कोई कहे कि ये मोबाइल नंबर और मोबाइल नंबर टोल फ्री अगर ना हो तो देखिए टोल फ्री जब भी होगा तो वन एट डबल जीरो से शुरू होगा, तो उस नंबर पे आप थोड़ा बहुत विश्वास कर भी सकते हैं, अदरवाइज दूसरा कोई नंबर मोबाइल रहेगा विश्वास नहीं करिएगा। तो आपको अगर इन केस अगर आपको इस UPI जैसे PhonePe, Google Pay, Paytm ये सब के कस्टमर केयर का नंबर ढूंढना होगा तो कहाँ ढूंढेंगे? हमेशा याद रखिए ये सब का जो ऑफिशियल website होगा या एप्लीकेशन इस्तेमाल करें उस एप्लीकेशन में ही कस्टमर केयर का कांटेक्ट करने का ऑप्शन होगा। अदरवाइज जो ऑफिशियल website है उस पर जाके ढूंढेंगे, वहां से नंबर लीजिएगा, दूसरा कोई सोर्स से नंबर नहीं लीजिएगा क्योंकि फ्रॉड बहुत हो रहा है। मानते हैं transaction जब फेल होता है तो लोगों को थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है, मेरे साथ भी होता है और लोगों के साथ भी होता है। लेकिन जो मैंने आपको तरीका बताया तीन तरीका, पहला विद इन एप्लीकेशन आप वहां से कांटेक्ट करें, दूसरा ये है कि आप बैंक का जो ऑफिशियल website है वहां पे जाकर complain दर्ज करने का है वहां पे complain करें transaction फेल के बारे में, और तीसरा तरीका है Twitter पर जाकर के जो ब्लू टिक वाला कस्टमर सपोर्ट होगा उसी पे जाकर के टैग करें और जब वो कहेंगे डीएम में तब जाके डिटेल भरें। अदरवाइज इसके अलावा, इस तीन के अलावा कोई चौथा ट्राई करने का कोशिश नहीं करिएगा। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपके थोड़ा भी काम का लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा, तो इस वीडियो को शेयर करके दूसरों को बताइए, ताकि उनके साथ भी अगर कभी भी transaction फेल हो तो तुरंत में उनका पैसा refund मिल जाए। बाकी अगर कंटेंट बढ़िया लगा होगा तो लाइक तो बनता ही। मिलते हैं फ्रेश और अपडेट में हमारे साथ अगले वीडियो में।